नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं आरती। आम आदमी पार्टी ने दिल्ली विधानसभा चुनाव में जबरदस्त जीत हासिल की। Delhi की सत्तर विधानसभा सीटों में से आम आदमी पार्टी को बासठ सीटें मिली। आम आदमी पार्टी ने ये पूरा विधानसभा चुनाव अपने काम के नाम पर लड़ा था। arvind kejriwal लगातार दावा करते रहे कि उन्होंने Delhi के लोगों के लिए बहुत सारा काम किया है और इसीलिए उनको Delhi की जनता वोट भी करेगी। लेकिन इसी चुनाव प्रचार के दौरान हमने ये भी देखा कि arvind kejriwal ने खुद को हनुमान का भक्त बताया और यहाँ तक कि एक चैनल पर उन्होंने hanuman chalisa भी पढ़कर दिखाई थी। अब इस जबरदस्त जीत के बाद एक बार फिर से आम आदमी पार्टी हनुमान जी की शरण में जाकर पहुंच गई है। दरअसल हुआ यह है कि आम आदमी पार्टी के ग्रेटर कैलाश से विधायक सौरभ भारद्वाज ने एक ट्वीट किया है और इस ट्वीट में उन्होंने बताया है कि अब उनके क्षेत्र में अलग अलग जगहों पर हर महीने के पहले मंगलवार को सुंदर कांड करवाया जाएगा और इस सुंदरकांड में Delhi के हर इंसान के लिए इनविटेशन है, जिसको जो चाहे वो आ सकता है और इस सुंदरकांड में अपना हिस्सा ले सकता है। तो सौरभ भारद्वाज ने इसके साथ ही ये भी जानकारी दी कि क्योंकि अभी आज से वो शुरुआत करें, आज मंगलवार है, तो उन्होंने आज शुरुआत इसकी आज से की है, लेकिन इसके साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि आगे से जब भी सुंदरकांड होगा तो वो महीने के पहले मंगलवार के दिन रखा जाएगा और ये अलग अलग इलाकों में होगा। ऐसा नहीं होगा कि एक ही जगह पर होगा, अलग अलग इलाकों में होगा, तो ताकि वहाँ के लोग भी अपने आप को सुंदरकांड से जोड़ पाएं या जिनको जाकर सुनना है, भगवान से हनुमान जी की भक्ति करनी है तो वहाँ जाकर सुंदरकांड कर सकते हैं। अब ऐसे में सवाल उठता है कि क्या आम आदमी पार्टी एक बार फिर से जिस तरह से हनुमान जी की शरण में पहुंची तो आखिरकार वो क्या दिखा रही है कि क्या ये सॉफ्ट हिंदुत्व है? दरअसल आपको याद होगा कि चुनाव से पहले भी हमने देखा था कि किस तरह से arvind kejriwal ने कहा था कि वो आ, हनुमान भक्त हैं, तो उसके बाद एक टीवी एंकर ने कहा कि अगर आप हनुमान हैं भक्त हैं, क्योंकि इससे पहले वो खुद को अनार्किस्ट कह चुके हैं और कई तरह वो बोलते थे कि मैं नास्तिक हूँ, मैं नहीं मानता हूँ, लेकिन इस बार अचानक से आ, उन्होंने ये एंट्री हुई थी तो इस पर सवाल उठने लाजमी भी थे। तो एंकर ने सवाल किया कि अगर आप हनुमान भक्त हैं तो क्या आपको hanuman chalisa आती है? तो इस दौरान उन्होंने hanuman chalisa पढ़कर भी सुनाई थी। तो इसके बाद काफी बवाल हुआ था, बवाल नहीं कहेंगे, आ, ये काफी चर्चा में आ गया था ये पूरा मामला और बीजेपी ने बहुत जबरदस्त तरीके से उन पर पलटवार किया था। उन्होंने कहा था कि arvind kejriwal चुनाव की वजह से आ, ये उन्होंने रुख परिवर्तन किया है और वो अब अपने आप को हिंदू दिखाने के लिए इस तरह से राजनीति कर रहे हैं। और हमने देखा था कि उन दिनों बड़ी जबरदस्त राजनीति भी देखने को मिली थी। arvind kejriwal ने सिर्फ अपने आप को हनुमान भक्त ही नहीं बताया था, जब वो अपना नामांकन पत्र दाखिल करने गए थे तब भी उन्होंने भगवान हनुमान जी के दर्शन किए थे और दर्शन करने के बाद ही वो अपना नामांकन पत्र भरने गए। इसके बाद जिस दिन नतीजे आए उस दिन भी उन्होंने हनुमान जी का आशीर्वाद लिया और नतीजे आए तब भी उन्होंने कहा था कि ईश्वर ने कहा है कि वो उनके साथ है और Delhi में सब कुछ अच्छा होगा। इस तरह से उन्होंने बातें की थी। तो आ, ऐसे में सवाल उठने लगा है कि आखिरकार क्या arvind kejriwal एक बार फिर से हनुमान जी की शरण में जिस तरह से जा रहे हैं तो आखिरकार उनकी राजनीति आ, किस तरह से बदल रही है। हमने देखा था कि जिस दिन arvind kejriwal ने शपथ ली थी आ, अपने मुख्यमंत्री पद की, उस दौरान भी उनमें काफ़ी परिवर्तन देखने को मिला था। हम बात करेंगे कि जहां वो सीधे नरेंद्र मोदी पर हमलावर रहते थे, इस बार मैं ख़ास तौर से उनको उनको लेके उनके सुर में नरमी बरती गई। न उन्होंने सीधे किसी पर भी कटाक्ष नहीं किया, न किसी पर पलटवार किया। और ख़ास तौर से नरेंद्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बात करें तो उनसे तो बहुत ही दूरी बना के रखी। और ओथ वाले दिन उन्होंने विपक्ष के किसी भी नेता को आमंत्रित नहीं किया था, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को स्पेशल इनविटेशन भेजा था और उन्होंने ये भी कहा था कि आ, मैं उम्मीद करता हूँ कि वो आए। हालांकि जब वो नहीं आए तो उन्होंने ये भी कहा कि मैं समझ सकता हूँ कि वो नहीं आए क्योंकि उनका कोई और भी कार्यक्रम था, लेकिन मंच से ही उन्होंने ये भी कहा कि वो केंद्र के साथ मिलकर सरकार चलाना चाहते हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आशीर्वाद उन पर बना रहे, उन्होंने उनके लिए आशीर्वाद भी माना। तो एक तरह से ये कहा जाए कि अब arvind kejriwal राजनीतिक तौर पर काफी परिपक्व हो गए हैं और आम आदमी पार्टी अब उसी की झलक दिखा रही है। तो फिलहाल तो ये सौरभ भारद्वाज ने ऐलान किया है कि Delhi के अलग अलग इलाकों में सुंदरकांड पाठ करवाएंगे। हो सकता है कि आगे भी आम आदमी पार्टी की तरफ से इस तरह की चीज़ें देखने को मिले। हालांकि हम इसमें एक और जाते जाते एक और बात जोड़ चलें कि पिछले टाइम पिछले आ, उनके दूसरे कार्यकाल के दौरान भी arvind kejriwal ने एक तीर्थ यात्रा का शुरुआत की थी, जिसमें वो हर विधानसभा से कुछ बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा कराते हैं और वो भी मुफ्त में तीर्थ यात्रा कराते हैं, जिसका उन्होंने चुनाव में भी जिक्र किया था। बाकी और arvind kejriwal की राजनीति में और भी क्या क्या नए नए परिवर्तन आएंगे वो हम आपको बताते रहेंगे। और आपको क्या लगता है कि जिस तरह से सौरभ भारद्वाज ने जो कहा है कि वो Delhi के अलग अलग इलाकों में सुंदरकांड का पाठ करवाएंगे, आ, क्या ये आ, Delhi में एक नई राजनीति को जन्म देगा, या आपको आप इस खबर को सुनकर आपको क्या लगता है आम आदमी पार्टी को लेकर, आप हमें कमेंट करके बताइए और जो भी आपकी राय होगी हम उसे आपकी अगली खबर में हम अपनी अगली खबर में उसको शामिल करेंगे।
भारत माता की, इनकलाब इनकलाब, वंदे वंदे। मेरे प्यारे Delhi वासियों, आप सब लोगों को मेरा नमस्कार, सबको मेरा प्रणाम। आज आपके बेटे ने तीसरी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है। ये मेरी जीत नहीं है, ये आप लोगों की जीत है। ये एक एक Delhi वाले की जीत है, ये एक एक मां की जीत है, एक एक बहन की जीत है, एक एक युवा की जीत है, ये एक एक विद्यार्थी की जीत है, स्टूडेंट्स की जीत है, ये हर Delhi वाले की, एक एक परिवार की जीत है। पिछले पांच सालों में हमारी यही कोशिश रही है कि किस तरह से हम लोग एक एक Delhi वाले के, Delhi के एक एक परिवार की जिंदगी में खुशहाली ला सकें, एक एक Delhi वाले की जिंदगी में थोड़ी सी राहत ला सकें। पिछले पांच साल में हम लोगों की यही कोशिश रही है कि किस तरह से Delhi का खूब तेजी से के साथ विकास हो। और दोस्तों, अगले पांच साल भी, आगे भी हमारी यही कोशिश जारी रहेगी। सब लोग अपने अपने गांव में फोन करके बोल देना, हमारा बेटा सी एम बन गया दोबारा, अब चिंता की कोई बात नहीं है। अभी चुनाव हुए, कुछ लोगों ने आम आदमी पार्टी को वोट दिया, कुछ लोगों ने बी जे पी को वोट दिया, कुछ लोगों ने कांग्रेस को वोट दिया, कुछ लोगों ने अन्य पार्टियों को वोट दिया। लेकिन आज जब मैंने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है, आज से मैं सबका मुख्यमंत्री हूं।
मैं आम आदमी पार्टी वालों का भी मुख्यमंत्री हूं, मैं बीजेपी वालों का भी मुख्यमंत्री हूं, मैं कांग्रेस वालों का भी मुख्यमंत्री हूं, मैं दूसरी पार्टी वालों का भी मुख्यमंत्री हूं। पिछले पांच साल जब मैंने काम किया, मैंने कभी किसी के साथ सौतेला व्यवहार नहीं किया। मैंने कभी किसी का ये कह के काम नहीं रोका कि तुम बीजेपी वाले हो, तुमने मेरे को वोट नहीं दिया था इसलिए मैं तुम्हारा काम नहीं करूंगा। मेरे पास कोई बीजेपी वाला आया या कांग्रेस वाला आया या दूसरी पार्टी वाला आया, मैंने सबके काम करे। मेरे को पता चला ये मोहल्ला बीजेपी का है, मैंने वहां भी गलियां बनवाई, वहां भी पानी की पाइपलाइन डलवाई, सबके लिए काम करा मैंने। और आने वाले पांच साल के अंदर भी आज मैं अपने सारे Delhi के दो करोड़ Delhi वासियों को, अपने Delhi के दो करोड़ Delhi परिवार को ये कहना चाहता हूं, चुनाव खत्म हो गया, आपने जिसको भी वोट दिया, अब आप सारे जने, आप सारे Delhi के दो करोड़ लोग मेरा परिवार हो। आप चाहे किसी भी पार्टी के हो, आप मेरे परिवार का हिस्सा हो। कभी भी कुछ भी काम हो, बिना हिचक मेरे पास आ जाना, सबका काम करूंगा, चाहे कोई किसी पार्टी का हो, चाहे कोई किसी धर्म का हो, चाहे कोई किसी जात का हो, चाहे कोई अमीर हो, चाहे कोई गरीब हो।